जैविजी की दोस्तों, मेरे नाम पास्टर अनिल कोचर है और मैं बॉंबिश शहर में रहकर परमेशों की सेवा करता हूँ आज की स्वरगी अमन्ना का भाग हमने लिया है दूसरा राजा, उसका तेरवा अध्याय और उसका एक्केसवा वचन वचन कहता है, लोग एक मृतक को मिठी दे रहे थे कि उन्होंने लूट मार करने वाले दल को देखा अता उन्होंने मृतक को एलीशा की कबर में डाल दिया, वहाँ एलीशा की हड्डियों से इस परश होते ही वो जीवित हो उठा और अपने पैरों पर खला हो गया धन्यवाद बिदा परमेशर, तेरे सामर्थ में चीवन है दोस्तों ये वचन हमें क्या दिखाता है, ये हमें वचन दिखाता है परमेशर के सामर्थ को ये बचन हमें बताता है कि अगर परमेशर का नाम हम में है अगर परमेशर की उपस्तिती हम में है अगर परमेशर का सामर्थ और उसकी आत्मा हम में है तो कोई भी बिनतक हम से स्पर्श करेगा और वो जिन्दा हो जाएगा यस जो आशीश अलीशा के पास था वो आशीश हमारे पास है जो सामर्थ अलीशा के पास था वो सामर्थ हमारे पास है इसलिए बाइबल में परमेश्वर ने लिखा है दूसरा पत्रस दूसरा पत्रस में पत्रस ने क्या कहा है पहला दूसरा पत्रस का पहला शामन पत्रस की योड़ से जो इशुमसी का दास और प्रेडित है उन लोगों के नाम जिनको हमारे परमेश्वर उधार करता इशुमसी की धार मिक्ता द्वारा हमारे ही समान बहुमूल ने विश्वास प्राप्थ हुआ है यानि कि जो विश्वास पत्रस के पास था वो ख़ित वदिया उसने परमेश्वर के लिए संसार को छोड़ दिया ऐलीश्यय ने क्या किया था अलीश्वास जब परमेश्वर के चरणों में आया वो एक खेत जोट रता था था हालेलया उसके पस सारा साज لكن था वो संसार में था लेकिन जैसे ही आलीया ने उसका भी शे music क उसने अपने संसार को खतम कर दिया उसने अपनी चीजों को समाप्त कर दिया और पुरी तरीके से परमेश्वर का हो गया पुरी तरीके से परमेश्वर को उसने बताया कि मैं सिर्फ तेरा हूँ परभू मैं सिर्फ तेरे लिए ही जिन्दा हूँ मैं सिर्फ तेरा ही हुआ ले लिया उसके अंदर कोई लानश नहीं थी कोई सुार्थ नहीं था उसके अंदर कोई अभिलाशा ऐसी नहीं थी कि वो संसार को प्यार करे नामानकोडी जब उसके पास आया और नामानकोडी को परमेशर के अशिर्वा से परमेशर का हजाना मेरे साथ है परमेशर की शक्ती मेरे साथ है मेरे पास वो चीज़ है जो किसी के पास नहीं है दोस्तों हमारे पास परमेशर है दोस्तों हमारे पास परमेशर की आत्मा है दोस्तों परमेशर का आशीष हमारे साथ है उसके वचन हमारे साथ है उसकी कृपा हम पर है उसकी दया हम पर है उसका सामर्थ हम में जीवित है उसका सामर्थ हम में जीवित है इसलिए वचन कहता है देखिए उसके सामर्थ को कैनुसार परमिशन हमें आशीश दिया एफीसियो एक कातीन अगर हम देखेंगे एफीसियो आशीशों से आशीशित किया है वो दे चुका है वो सारी आशीशे हमें दे चुका है वो सारे सामर्थ हमें दे चुका है अब उसने हमें कुछ नहीं देना है हमने तो अब उस सामर्थ को अपने जीवन में रखते हुए उस सामर्थ के द्वारा परमेशर के कि प्रेम का पीछा करो और आत्मिक वड़तानों की धुम में लगे रहाँ लगे रहाँ वह सामर्ज जो हमारे अंदर है वो कब काम आएगा जो हम परमेशो के करीब रहेंगे जो हम प्रातना में रहेंगे जो हम उसको बताएंगे कि उसके सिवा हमारा कोई नहीं है हमारे जीवन में पहला इस्तान उसी का है हमारा काम सिर्फ उसकी सेवा ही है हमारा काम सिर्फ उसकी सुसोमाचाद ही है और कोई हमारा काम नहीं है कोई सेवा, कोई काम, कोई अभी लाशा हमारे जीवन में काम नहीं कर सकती क्योंकि हमारा केंदर बिंदू एशू मसी है उसका आना उसका रहना उसका मरना और मर के जिन्दा होना यही सत्य है और यही सत्य हमारे अंदर है यही सत्य हमें अपने अंदर पालना है इसी सत्य के अनुसार हमें अपनी जीवन को बिताना है क्योंकि मेरे भाई यही सत्य आपको सामर्द देता है यही सत्य मुर्दों को जिन्दा करता है यही सत्य था अलिशा के अंदर कि उसकी हड्डियों से स्पर्श होकर एक मुर्द तक जिन्दा हो गया और उटके खाड़ा हो गया दोस्तों, यही सत्य था यहूशु के अंदर, कि उसने सूरच को थाम दिया, उसने चांद को थाम दिया, उनसे कहा चांद और सूरच, थामो, रुको जब तक मेदी सेना यहा है से नहीं निकल जाती, हालेड़या, वो सामर्थ हमारे अंदर है, वो परमेशर की क्रिपा हमारे अंदर है दोस्तो हमें युही नहीं जीना है हमारे अंदर जो सामर्थ है उसका हमें उप्लोग करना है हमें दुनिया को बताना है कि हमें सामर्थ ही इनसान है हमें दुनिया को बताना है कि हमें शुमसी के बच्चे हैं हम इशुमसी की संतान है हम उसकी जोदी है इसलिए वो सामर्थ अपने अंदर लेकर हमें हर पल जीना है और विश्वास करना है जो सामर्थ पत्रस के पास था जो सामर्थ अपके अलिश्या के पास था जो अपके यहुश्यू के पास था जो मुसा के पास था, वो सामर्थ हम में है और जीवित है, इसलिए हमें कोई रोक नहीं सकता, इसलिए हमें कोई रोक नहीं सकता हमें परमिश्व के राज्य को बढ़ाना है, और परमिश्व के राज्य को बढ़ाने के लिए अपने सामर्थ को जो हम में बसा हुआ है, उसका अपने सामर्थ को जो हमारे अंदर है जो परमेशर का सामर्थ हमारे अंदर है उसको उसका उप्योग करना है हम जब बोलेंगे वो सामर्थ काम हागा हम जब चलेंगे वो सामर्थ काम करेंगा हम जब परमिशर के वशनों को अपने जिवन में बताएंगे वो सामर्थ काम करेगा और वो सामर्थ बताएगा कि हम इशू के संतान है अलेलई vandaag धन्यवाद कि धन्यवाद धन्यवाद कि ता परमिशर आज का दिन पवित रहा परमिशर, तेरी नाम पवित रहा परमेशन, आईए हम प्रातना करते हैं हम धन्यवाद की प्रातना करते हैं कि परमेशन हमें सामर्द दिया और हमें एक और प्रातना करते हैं कि प्रभू आज की सुभा मेरे भाई, मेरे बहन परमेशन अपने अपने सामर्द को समझें अपनी शक्ती को जाने और आज से अभी से अभी से वो सामर्थ उस सामर्थ को लेकर चले उस सामर्थ के जरीये दुनिया में जाएं तक ए दुनिया जाने की इश्यू मेरे अंदर है इश्यू जिन्दा है इश्यू आने वाला है और इश्यू के नाम से मुर्दे जिन्दा होते हैं धन्यवाद धन्यवाद सुनने वले हर भाई में इनके लिए आशीर सुकोचंगाई मांगता हूँ एमेन, एमेन, एमेन